जय हिंद आप सभी को, स्वागत है आपका Tejas NCC Army channel में। सबसे पहले आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और इसके बेल आइकन को भी दबा दीजिए ताकि वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंचे। तो आज के वीडियो में मैं आप लोग को Social Awareness and Community Development के बारे में सारी जानकारी दूंगा, यानी इनसे रिलेटेड सारे क्वेश्चन आंसर बताऊंगा। इस टॉपिक से 30 मार्क्स के क्वेश्चन एग्जाम्स में पूछे जाते हैं, तो आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और Play Store से Tejas NCC Army App को भी Install कर लीजिए, क्योंकि ऐप पर भी NCC एग्जाम्स के most VVI model paper uploaded है और टॉपिक वाइज कुछ टॉपिक के क्वेश्चन आंसर अपलोड कर दिया हूँ और बाकी धीरे-धीरे अपलो-, अपलोड किया जा रहा है। और Tejas N C C army dot blogspot dot com website पर भी मॉडल पेपर अपलोडेड है, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हूँ। तो चलिए शुरू करते हैं question answer. First question, NCC cadets द्वारा किए जाने वाले सामाजिक सेवाएं क्या हैं? इसका आंसर होगा रक्तदान, सेकंड वृक्षारोपण, थर्ड पॉइंट स्वच्छता अभियान, फोर्थ प्रौढ़ शिक्षा और फिफ्थ जागरूकता रैली जैसे कुरीतियों के खिलाफ नशा मुक्त अभियान, दहेज निवारण, बाल विवाह इत्यादि। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फुल फॉर्म लिखें। First AIDS, acquired immunodeficiency syndrome. Second PMGSY, इसका होगा प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना। Third NGO, non government organisation. Fourth NREGA, national rural employment guarantee act. Fifth IAY, Indira Awas Yojana. Next question है, एड्स का मुख्य कारण क्या है? इसका आंसर होगा फर्स्ट पॉइंट असुरक्षित यौन संबंध, सेकंड एचआईवी संक्रमित रक्त लेने से, थर्ड एचआईवी संक्रमित सुई लेने से, फोर्थ एचआईवी संक्रमित माता के शिशु पैदा करने से, फिफ्थ एचआईवी संक्रमित ब्लेड से दाढ़ी बनाने से। तो ये सारे क्वेश्चन मोस्ट भी आई है, तो आप लोग वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें। नेक्स्ट है multiple choice questions. Multiple choice का केवल मैं आंसर बताऊंगा। फर्स्ट क्वेश्चन, दहेज प्रथा के विरुद्ध अधिनियम कब बनाया गया? इसका आंसर होगा 1961 में। सेकंड, रक्तदान करने हेतु न्यूनतम आयु क्या है? इसका आंसर होगा 18 वर्ष। थर्ड, एचआरडी का मतलब है? इसका आंसर होगा ह्यूमन रिसोर्स डेवलपमेंट। फोर्थ, कन्या विवाह हेतु न्यूनतम आयु क्या है? इसका आंसर होगा 18 वर्ष। नेक्स्ट, एचआईवी का मतलब है?
इसका आंसर होगा ह्यूमन इम्यूनो डिफिशियंसी वायरस। सिक्स्थ, मताधिकार करने हेतु न्यूनतम आयु क्या है? इसका आंसर होगा 18 वर्ष। नेक्स्ट क्वेश्चन, नरेगा को मनरेगा के रूप में नाम कब दिया गया था? तो इसका आंसर होगा 2009 में। मैं आप लोगों को बता दूं ये सारे क्वेश्चंस कभी ना कभी एग्जाम्स में पूछा गया है और आगे भी क्वेश्चन पूछा जाएगा, तो आप लोग वीडियो को लास्ट तक देखें। नेक्स्ट क्वेश्चन, परिवार नियोजन क्या है? इसका आंसर होगा जिस तरह से हमारे देश में जनसंख्या की वृद्धि हो रही है वह अत्यधिक दुखदाई है। फर्स्ट, परिवार नियोजन कार्यक्रम का व्यापक प्रचार किया जाए। सेकंड, बच्चों की आयु में अंतर रखने हेतु परिवार नियोजन संबंधी सामग्री अपनाना चाहिए। थर्ड, बाल विवाह एवं बहु बहु विवाह कुप्रथा पर रोक लगाई जाए। फोर्थ, अधिक बच्चों को जन्म देने वाले माता-पिता को हतोत्साहित किया जाए। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट है जोड़ी मिलाएं। इसमें आपको कभी भी क्रॉस यानी एरो से नहीं मिलाना है। आप या तो सेकंड वाले ऑप्शन के बगल में फर्स्ट वाले का नंबर लिख देंगे या फिर फर्स्ट वाले के बगल में सेकंड वाले का। जैसे फर्स्ट में है पैरा, तो पैरा जंपिंग आगरा में कराया जाता है, तो ई के बगल में वन लिख देंगे। माउंटेनियरिंग इंस्टीट्यूट दार्जिलिंग में है, तो ए के बगल में सेकंड लिख देंगे। थर्ड है रक्त समूह, A B A B and O रक्त समूह है, तो सी के बगल में थर्ड। फोर्थ में है डेंगू, तो डेंगू मच्छर के काटने से होता है, तो बी के बगल में फोर। फिफ्थ में है पर्यावरण दिवस, यह पाँच जून को मनाया जाता है, तो डी के बगल में भी। नेक्स्ट है दहेज प्रथा, तो दहेज प्रथा अधिनियम उन्नीस सौ इकसठ में लागू किया गया था, तो जे के बगल में सिक्स। नेक्स्ट है एड्स, तो ये असुरक्षित यौन संबंध के कारण होता है, तो आई के बगल में सेवेंथ। एट्थ है कैंसर, तो यह गुटखा के प्रयोग से भी होता है, तो एफ के बगल में एट्थ। नेक्स्ट है टी, तो टी नो पार्किंग का साइन है, तो जी के बगल में नाइन। और लास्ट है एच ए एम, तो एच ए एम रेडियो को भी बोलते हैं, यानी हाई एंड माइट, तो एच के बगल में टेन लिख देंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एनसीसी कैडेट्स आतंकवाद के विरुद्ध ऑपरेशन में कैसे सहायता करेंगे? इसका आंसर होगा फर्स्ट पॉइंट, आतंकवाद को बढ़ावा देने वाले तत्वों को चिन्हित करके प्रशासन को बताकर। सेकंड पॉइंट, आतंकवाद के विरुद्ध जागरूकता रैली निकालकर। थर्ड, आतंकवाद से होने वाले नुकसान तथा मौलिक कर्तव्य बताकर। फोर्थ, लोगों को किसी के बहकावे में न आने की सलाह देकर। फिफ्थ, सरकारी योजनाओं के लाभ के बारे में लोगों को बताकर। सेवेंथ, लोगों को शिक्षा के प्रति जागरूक करके। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एनजीओ के प्रकार क्या हैं, यानी एनजीओ कितने प्रकार का और कौन-कौन होता है? तो इसका आंसर होगा यह चार प्रकार का होता है। फर्स्ट, इंगो यानी अंतर्राष्ट्रीय गैर सरकारी संगठन। सेकंड, बिंगो व्यापार उन्मुख अंतर्राष्ट्रीय गैर सरकारी संगठन। थर्ड, रिंगो धार्मिक अंतर्राष्ट्रीय गैर सरकारी संगठन। और फोर्थ, एंगो पर्यावरणीय और सरकारी संगठन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सड़क एवं रेल यात्रा के दौरान आप सुरक्षा के क्या-क्या उपाय करते हैं? तो इसका आंसर होगा, ये बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। सड़क यात्रा, फर्स्ट पॉइंट, जेब्रा क्रॉसिंग का इस्तेमाल करें। सेकंड, सबवे का इस्तेमाल करें जो सड़क के नीचे से बना रहता है। थर्ड, ओवरहेड ब्रिजेज का इस्तेमाल करें। फोर्थ, ट्रैफिक सिग्नल्स का ध्यान रखें। और फिफ्थ, सड़क दौड़कर पार न करें। अब रेल यात्रा, फर्स्ट पॉइंट, रेल यात्रा के दौरान टिकट अवश्य लें, समय से स्टेशन पहुंचे। सेकंड, रेलगाड़ी पूरी तरह रुक जाए तभी चढ़ें। थर्ड, बीच रास्ते में उतरने का प्रयास ना करें। फोर्थ, रेलगाड़ी की खिड़की अथवा दरवाजे से शरीर का कोई अंग बाहर ना निकालें। और फिफ्थ, महिलाओं, बच्चों, बुढ़ों, दिव्यांगों आदि को सीट दे तथा यात्रा के दौरान पूरी तरह सतर्क रहें। नेक्स्ट क्वेश्चन है, देश के पांच बड़े सामाजिक समस्याओं को लिखें। इसका आंसर होगा फर्स्ट, भ्रष्टाचार। सेकंड, बेरोजगारी। थर्ड, अशिक्षा। फोर्थ, गरीबी। फिफ्थ, जातिवाद। सिक्स्थ, बढ़ती जनसंख्या। सेवेंथ, लिंग भेद। एट्थ, बीमारियां और कुपोषण। और नाइन्थ, गंदी राजनीति यानी पुअर पॉलिटिक्स।
इसमें से किसी भी पांच का नाम लिख देंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संक्षिप्त टिप्पणी लिखें। आधार, स्टार्टअप इंडिया, भीम ऐप, तो इन सब के बारे में आप गूगल पर सर्च कर लेंगे और अपनी सहूलियत के अनुसार एक छोटा-छोटा नोट्स बना लेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एचआईवी संक्रमण से बचने के उपाय लिखें। इसका आंसर होगा फर्स्ट, असुरक्षित यौन संबंधों से बचें और निरोध का प्रयोग करें। सेकंड, सुई लेते समय हमेशा नई सिरिंज का ही प्रयोग करें। थर्ड, दाढ़ी बनाने के लिए हमेशा नए ब्लेड का ही प्रयोग करें। और फोर्थ, शरीर में खून चढ़वाने से पहले उस खून की जांच कराएं। क्वेश्चन, पांच आतंकवादी संगठनों के नाम लिखो। तो इसका आंसर होगा आईएसआईएस, तालिबान, बोको हरम, वुद्दो, जैश ए मोहम्मद, अलकायदा, लश्कर ए तैयबा, हिजबुल मुजाहिदीन, वुल्फा, तहरीक तालिबान। तो इसमें से किसी भी पांच संगठन का नाम लिख देंगे, आपको फुल मार्क्स मिल जाएगा। तो आज का वीडियो में इतना ही, यानी इस टॉपिक से रिलेटेड सारे क्वेश्चन आंसर बता दिया हूँ। बाकी नेक्स्ट टॉपिक का नेक्स्ट वीडियो में, और इसके पहले भी चार पांच टॉपिक का क्वेश्चन आंसर का वीडियो अपलोड कर चुका हूँ, तो आप लोग सारे वीडियोज़ देखें और अच्छे से एग्जाम की तैयारी कीजिए। वीडियो को लाइक कीजिए, कोई भी डाउट हो तो कमेंट करें, और अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें। Tejas NCC Army App को ज़रूर इंस्टॉल कर लें, क्योंकि ऐप पर भी सारी जानकारी अवेलेबल है। तो आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।